अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel SK world. आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए एकदम लच्छेदार और crispy पकोड़े, जिन्हें हम बनाएंगे गोभी के साथ। इसमें कोई एक्स्ट्रा स्पाइस नहीं जाएगा, एक नॉर्मल स्पाइस जो हर घर में मौजूद हो वही हम इसके अंदर ऐड करेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर है मेरे पास एक अदद गोभी, जिसे अच्छी तरह से वॉश कर लूँगी और वॉश करने के बाद इसे बारीक बारीक सा कट कर लेंगे। सारा का सारा कट नहीं करना, जस्ट हमें एक कप ही चाहिए। गोभी को आपने बिल्कुल बारीक बारीक सा कट कर लेना है। और एक कप के करीब प्याज लिया है, जिन्हें मैंने बारीक बारीक सा बिल्कुल स्लाइस में कट कर लिया है और यही इसका मेन इंग्रेडिएंट है। इसको हम शामिल करेंगे एक बाउल में। गोभी शामिल करने के साथ साथ हम इसमें शामिल करेंगे प्याज। तो देखिए जनाब, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि आपने अगर लच्छेदार पकौड़े बनाने हैं तो उसमें जो आप चीज़ें डाल रहे हैं, यानी कि कोई भी सब्ज़ी डाल रहे हैं या गोभी डाल रहे हैं या प्याज डाल रहे हैं, तो उसको इस तरह से काटना लाजमी है, वरना वो लुक नहीं आएगा, वैसा पकौड़ा नहीं बनेगा जैसा आप बनाना चाह रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने कुछ स्पाइसेस ऐड कर लिए हैं। वन टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून के करीब chaat masala और मिक्स मसाला, ये दोनों चीज़ें मैंने मिक्स की हैं। ये वन टेबल स्पून ही लूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टेबल स्पून और नमक हस्बे जायका। इन सब चीज़ों को गोभी और प्याज में शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करना है। जो मसाले हैं इनको इसलिए मैंने पहले ऐड किया क्योंकि जो सब्जियां होती हैं ना वो अक्सर पानी छोड़ जाती हैं। इसमें हमने प्याज का भी इस्तेमाल किया है, प्याज भी पानी छोड़ जाता है, तो इसलिए आपने भी मसालों को सबसे पहले ही ऐड करना है। तो अब मैंने इसमें शामिल किया है एक कप के करीब बेसन और फोर टेबल स्पून इसके अंदर शामिल करेंगे कॉर्नफ्लावर। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें शामिल करते जाएंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हाथों से ये बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है, कोई लम्प्स नहीं बनते और आसानी होती है इसको मिक्स करने में। अब इसे हमने ज़्यादा लिक्विड ही नहीं करना और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा करना है। ज़्यादा पानी इसके अंदर शामिल नहीं करेंगे, तकरीबन आधा कप इसके अंदर पानी जाएगा। तो बस इसी तरह से इसको मिक्स करते रहना है। जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इस तरह से हाथों की मदद से एक पोर्शन लेंगे और डायरेक्ट इसको ऑयल में ऐड करते जाएंगे। पकौड़ों की जो शेप है ना वो बिल्कुल रफली सी बनेगी, कोई परफेक्ट शेप नहीं बनेगी। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गर्म करने के लिए रख लिया था। जैसे ही ऑयल तेज़ गर्म हो जाए तो इसमें शामिल करेंगे पकौड़े। एक बात और कि जब हम इसमें पकौड़े शामिल करेंगे तो फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देंगे, मीडियम फ्लेम में ही पकाएंगे।
और मीडियम
अगर आपने फ्लेम को हाई किया तो पकौड़े ऊपर से जो है बिल्कुल पक जाएंगे और अंदर से कच्चे। बस आपने ये करना है कि जब ऑयल गर्म हो जाए तो फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है।
तो रह जाएंगे।
और सेकंड ये कि जब आप पकौड़ों को ऑयल में शामिल कर लें तो फ़ौरन से इसको नहीं छेड़ना, दो तीन मिनट आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद आप किसी भी चीज़ की मदद से इसको अपनी जगह से हिला सकते हैं और इसकी साइड चेंज कर सकते हैं। जैसे ही प्यारा सा कलर आ जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह पकौड़ों का यहाँ पर बहुत प्यारा सा कलर आ गया है। अब इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी भी तैयार कर लेंगे।
अब यहाँ पर ऑयल हमारा जो है वो पहले से ज़्यादा गर्म है, तो बहुत एहतियात के साथ यहाँ पर आपने सेकंड बैच को इसके अंदर ऐड करना है। बस उसी तरह से आपने करना है जिस तरह से आपने पहले पकौड़े तैयार किए हैं, यानी कि पकौड़े ऑयल में शामिल करने के बाद आपने इनको बिल्कुल भी नहीं हिलाना, वरना पकौड़े जो हैं वो टूट जाएंगे। और जैसे ही प्यारा सा कलर आ जाए तो इसे निकाल लेंगे। यहाँ पर हमारे सारे के सारे मज़ेदार से पकौड़े तैयार हो गए हैं और ये इतने crispy बन के तैयार हुए हैं। अब मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ। तो बैकग्राउंड में जो आवाज़ें आ रही हैं उससे तो आप कर लें इग्नोर, क्योंकि बच्चों को कोई भी खामोश नहीं करवा सकता। तो जनाब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि कितने crispy और कितने मज़ेदार बन के तैयार हुए हैं। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमसे शेयर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपने और अपने चाहने वालों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।